हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूं कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। बेटा मैं आपका केमिस्ट्री टीचर पी के नागर। आज मैं स्टार्ट कर रहा हूं UP board twelfth class unit है बेटा मेरी सॉल्यूशन, और उसमें मैं राउल्ट के नियम पर आधारित कुछ न्यूमेरिकल्स हैं जो रिलेट करते हैं अवाष्पशील जो पदार्थ होते हैं उनका अणुभार निकालने के लिए प्रॉपरली। ठीक है, तो आइए बेटा आज हम पढ़ने जा रहे हैं वाष्प दाब का आपेक्षिक अवनमन व राउल्ट के नियम पर एक हमने न्यूमेरिकल्स की सीरीज छोटी सी बनाई है। आइए जरा बेटा देख लेते हैं। <clears throat> देखिए पहला न्यूमेरिकल हमारा क्या कह रहा है, पहला न्यूमेरिकल हमारा क्या कह रहा है बेटा, पहला न्यूमेरिकल देखते हैं। पहला न्यूमेरिकल क्या कह रहा है, किसी ताप पर शुद्ध बेंजीन का वाष्प दाब, कोई बेंजीन है, शुद्ध बेंजीन का वाष्प दाब वो हमें दिया है इतना, ठीक है, 10.5 ग्राम वाष्पशील विद्युत अनपघट्य ठोस को 39 ग्राम बेंजीन में घोला गया। पहले मैं एक बात चालू कर लेता हूं, जरा थोड़ा ध्यान से देखना। अगर मैं बात सॉल्यूशंस की करता हूं तो मेरे पास एक तो स्मॉल डब्ल्यू आ रहा है और एक मेरे स्मॉल डब्ल्यू और कैपिटल डब्ल्यू, मेरे बच्चों को एक कैपिटल डब्ल्यू दिखाई दे रहा है, स्मॉल डब्ल्यू, एक तो मास ये रहा बेटा उनतालीस ग्राम और एक है 10.5 ग्राम, तो ये तो हो जाएगा 10.5 ग्राम। ठीक है जी जनाब, कैपिटल डब्ल्यू हो जाएगा उनतालीस ग्राम। नो प्रॉब्लम, समझ में आ रहा है सब बच्चों को? <clears throat> देखिए जरा ध्यान से देखिए, अब क्या देखते हैं हम लोग, शुद्ध किसी ताप पर शुद्ध बेंजीन का वाष्प दाब, तो मैं बात कर रहा हूं पी नॉट की, तो पी नॉट हमारा आ रखा है 0.850 बार। ठीक है, ये वाष्प दाब था। जब उसमें नॉन वॉलेटाइल सब्सटेंस ऐड किया, ठीक है, तो फिर क्या बोल रहा है वो, किसी ताप पर शुद्ध बेंजीन का वाष्प दाब 0.850 बार है, 10.5 ग्राम वाष्पशील विद्युत अनपघट्य को, अनपघट्य ठोस को 39 ग्राम बेंजीन में घोला गया, प्राप्त विलयन का वाष्प दाब इतना मिला। अब मुझे मिला पीएस का, पीएस का वाष्प दाब मुझे कितना मिला है, 0.845 बार। ठीक है, समझ में आ रहा है, स्मॉल डब्ल्यू आ गया है, कैपिटल डब्ल्यू आ गया है, पी नॉट आ गया है, पीएस आ गया है। ठीक है, ठोस का मोलर द्रव्यमान ज्ञात करना है, ठोस का मोलर द्रव्यमान ज्ञात करना है, यानी कि हमें स्मॉल एम निकालना है और जो हमारे पास बेंजीन है, विलायक है, उसके लिए कैपिटल एम बेटा मुझे दे रखा है 78। ठीक है, तो निकालना क्या है, ठोस का मोलर द्रव्यमान स्मॉल एम निकालना है। आइए जरा ध्यान से देखते हैं।
जी देखिए कैसे करेंगे formula, P naught minus P S upon P naught equal to small W capital M capital W small M, ये फॉर्मूला है, ठीक है। इसको फॉलो करते हैं, देखिए जरा ध्यान से क्या करेंगे। पी नॉट, पी नॉट हमारा कितना है 0.85, ठीक है, 850 माइनस 0.845, ठीक है। पी नॉट की जगह पी नॉट की वैल्यू रखी है, पी एस की जगह पी एस की वैल्यू रखी है, पी नॉट नीचे आ जाएगा 0.850 इक्वल टू, अब क्या देख रहे हैं, स्मॉल डब्ल्यू कितना है भाई, स्मॉल डब्ल्यू है मेरे पास 10.5, स्मॉल डब्ल्यू, और कैपिटल एम कितना है, कैपिटल एम मेरे को दे रखा है 78, ठीक है। नीचे कौन आएगा, कैपिटल डब्ल्यू स्मॉल एम, और कैपिटल डब्ल्यू मेरे पास कितना है 39। अब मुझे स्मॉल एम निकालना है, तो बस देखिए जरा इसको इसमें से लेस करेंगे तो क्या आएगा, 0.005 अपॉन 0.085 इक्वल टू 39 से इसको कैंसिल आउट करेंगे, 10.5 इंटू कितने टाइम जाएगा वो, 2 टाइम्स जाएगा, और अपॉन एम कैलकुलेट करेंगे तो एम की वैल्यू निकल करके आएगी ग्राम पर मोल, ग्राम पर मोल या मोल इनवर्स, ठीक है। अब स्मॉल एम की वैल्यू, ये आंसर मैंने यहाँ लिखा हुआ है, कैलकुलेट करना इतनी ही निकल के आएगी। फिर समझ लेते हैं बेटा अच्छे से, हमने यहाँ पर स्मॉल डब्ल्यू दिया था, कैपिटल डब्ल्यू दिया था, ठीक है, शुद्ध बेंजीन का वाष्प दाब, ठीक है। अगर आप ये भी नहीं पहचान पाओ कि पी नॉट पी एस कौन है, तो ध्यान देना कि ये जो कै-, अगर वैल्यू इसकी, अ, प्रेशर की ज्यादा दे रखी है तो वो पी नॉट है, और एक मिनट, ये सॉरी, ये आएगा पी एफ इधर, ओके, समझ में आ गया, क्लियर हो जाता है। चलिए समझ में आता है बिल्कुल। क्वेश्चन नंबर 1, आइए प्रॉब्लम नंबर 2 पर चलते हैं। प्रॉब्लम नंबर 2, किसी ताप पर एक विलायक का वाष्प दाब इतना है, ठीक है, 0.5 ग्राम। अब, अब सॉल्यूशन ले लेते हैं, अब सॉल्यूशन ले लेते हैं, अब सॉल्यूशन ले लेते हैं। कैसे करेंगे सॉल्यूशन, आइए जरा। स्मॉल डब्ल्यू मेरे को मिल रहा है कितना, 0.5 ग्राम, ठीक है। कैपिटल डब्ल्यू मेरे को कितना मिल रहा है, कैपिटल डब्ल्यू 42 ग्राम।
बयालीस ग्राम। कैपिटल डब्ल्यू भी आ रहा है, स्मॉल डब्ल्यू आ गया, कैपिटल डब्ल्यू आ गया। यहाँ जज करो जरा, मैं दिखा रहा हूं आपको। अब आगे की बात करते हैं, आगे की बात करते हैं सर। अब मुझे क्या क्या दिया है देखिए जरा। किसी ताप पर एक विलायक का वाष्प दाब, विलायक का वाष्प दाब तो ये हो गया पी नॉट, पी नॉट हो गया जीरो दशमलव चार एक छह बार। ओके, अब आगे आता है किसका, आगे देखो विलयन का वाष्प दाब, विलयन का वाष्प दाब क्या हो गया, पी एस बराबर जीरो पॉइंट चार एक चार बार। ये भी समझ में आ गया। पाया गया ठोस के मोलर द्रव्यमान की गणना कीजिए। ठोस कौन, अवाष्पशील पदार्थ। ये जो 0.5 ग्राम है ना अवाष्पशील पदार्थ, इसका एम निकालना है, ठीक है। अब ये है कौन, ठीक है, ध्यान दो, जो बयालीस ग्राम विलायक है उसका मोलर द्रव्यमान दे रखा है कैपिटल एम कितना, उसका कैपिटल एम पहले ही दे रखा है उसने कितना, 84, चौरासी ग्राम मोल, ग्राम मोल इनवर्स, ठीक है। अब मुझे क्या करना है, अब मुझे यहां पर निकालना है, क्या निकालना है, मुझे निकालना है स्मॉल एम। तो अब फॉर्मूला एडजस्ट करते हैं भाई, क्या फॉर्मूला है, P naught minus P S upon P naught equal to small W capital M capital W small M. आइए जरा, पी नॉट, पी नॉट कितना है, zero point four one six, P S zero point four one four upon zero point four one six equal to capital W के स्मॉल डब्ल्यू कितना है हमारा, 0.5। कैपिटल एम मेरे को यहां पर दे रखा है साफ साफ कितना, 84, ठीक है। कैपिटल एम, कैपिटल डब्ल्यू कितना दिया है मुझे, 42। निकालना क्या है, स्मॉल एम। <clears throat> इसको यहां से वैल्यू निकाल के लाएंगे तो 0.002 अपॉन 0.416। इससे इसको कैंसिल आउट करेंगे तो ये 2 टाइम्स जाएगा और जो m है, m की वैल्यू आप यहां पर निकाल के बैठोगे, ठीक है। अब जो m की वैल्यू आएगी वो आएगा 208, ठीक है, ग्राम मोल इनवर्स, ठीक है। अगर तुम्हें ये समस्या लगती है कि भाई ये ग्राम मोल इनवर्स आ कैसे जाता है, तो उसे समझाने की कोशिश करता हूं मैं, थोड़ा देखना। जैसे मोल बराबर क्या होता है, भार, भार किसमें आ गया, ग्राम में, बटे अणुभार, जैसे एम ले लिया मैंने, तो एम बराबर क्या आ गया, ग्राम अपॉन मोल, अणुभार निकालना है। तो एम बराबर क्या हो जाएगा, ग्राम, और ये मोल जब ऊपर जाएंगे तो ये हो जाएगा मोल इनवर्स। तो मेरे बच्चों याद रखना, जब भी मोलर द्रव्यमान की गणना कराएगा तो उसके पीछे आप ग्राम मोल इनवर्स लिख सकते हैं, ठीक है। ये हमारा क्वेश्चन नंबर टू क्लियर हो गया बेटा, सबको समझ में आ रहा है? चलिए आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड की तरफ। सबसे पहले ऐसे पकड़ लेते हैं स्मॉल डब्ल्यू कौन है, ये स्मॉल डब्ल्यू, ये कैपिटल डब्ल्यू। देखिए भाई स्मॉल डब्ल्यू आ गया 2.75 ग्राम, ठीक है। कैपिटल डब्ल्यू आ गया बेटा 39 ग्राम। आगे चलते हैं, वो कह रहा है कि शुद्ध बेंजीन का, शुद्ध बेंजीन का किसी ताप पर वाष्प दाब, तो ये दे रखा है हमें पक्का पी नॉट, पी नॉट 640 मिलीमीटर एच जी, ओके। फिर क्या कह रहा है, जब उसमें अवाष्पशील पदार्थ मिला दिया है तो विलयन का जो वाष्प दाब है, जिसको मैं लोग, मैं पीएस बोलता हूं, जो पीएस है वो कितना हो जाएगा, 600 मिलीमीटर एच जी हो जाएगा वो, ठीक है। उसके बाद पद, कह रहे पदार्थ का अणुभार ज्ञात कीजिए, किसका, किसका, ठोस पदार्थ का। ठोस कौन है, ठोस कौन है, ये विद्युत अनपघट्य ठोस। देखिए थोड़ा स-, समझ लीजिए इसको, ये विद्युत अनपघट्य ठोस, इसका, इसका अणुभार निकालना है, इसका अणुभार निकालना है स्मॉल एम क्वेश्चन मार्क, ठीक है। अब कैपिटल एम किसका लिया जाएगा, कैपिटल एम लिया जाएगा 39 ग्राम, कौन है, बेंजीन, और तो लिख देंगे सी सिक्स एच सिक्स का मोलर द्रव्यमान capital M equal to six carbon आ गए, सिक्स हाइड्रोजन आ गए। कैसे निकालेंगे, कार्बन का परमाणु भार होता है 12, हाइड्रोजन का परमाणु भार होता है 1, ठीक है। और ये निकल के आ गया 78 वही ग्राम मोल इनवर्स आ गया निकल करके। अब आगे चलते हैं, जरा आगे चलते हैं, आइए क्या फॉर्मूला होता है, फॉर्मूला होता है जी हमारा P naught minus P S upon P naught equal to small W capital M capital W और स्मॉल एम, ठीक है। समझ में आ रहा है जी। पी नॉट कितना है जी, देखो 640, 640 माइनस 600 अपॉन 640। स्मॉल डब्ल्यू जी हमें दे रखा है 2.75, कैपिटल एम हमारा है जी 78, ये 39 आ गया।
ये उनतालीस आ गया जी। अब हमें निकालना क्या है, हमें निकालना है जी यहाँ पर स्मॉल एम, ठीक है। तो ये कितना आ गया ऊपर, चालीस, छह सौ चालीस, ठीक है। ये इससे कैंसिल आउट होगा two times, two point seven five into two upon M. अब इतनी जिम्मेदारी तो बेटा आपको भी उठानी पड़ेगी कैलकुलेशन करके। चलो मैं कैलकुलेशन कर भी दूंगा तो, लेकिन बोर्ड में कौन कैलकुलेशन करने आ रहा है, तो निकाल के लेके आना, तो अपना 88 निकल के आएगा, ठीक है। क्लियर होता है जी अपना, ठीक है। एक बार फिर भी अपना आंसर निकालना, ठीक है। चलें आगे की तरफ, क्लियर है। एक बार कैलकुलेशन पर फोकस करो, फिर अपना आंसर निकालना, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर हम लेते हैं। इस टेम्परेचर पर किसी अवाष्पशील विद्युत अनपघट्य पदार्थ के 10 ग्राम, तो आप यहां थोड़ा समझने की कोशिश करना बेटा, यहां समझने की कोशिश करना, ठीक है। स्मॉल डब्लू दे रखा है मेरे को 10 ग्राम, ये वाली बात समझ में आ गई। आगे 100 ग्राम में तो कैपिटल डब्लू कितना हो गया भाई, 100 ग्राम, ठीक है। आगे चलेंगे तो जो जल में विलय करने पर वाष्प दाब इतने से घटकर इतना रह गया, तो वो जो वाष्प दाब दे रखा था वो शुद्ध विलायक का था पी नॉट सत्रह दशमलव पांच तीन पांच एम एम एच जी, ठीक है। और एक आपको पी एस दे दिया है हमने, कितना दे दिया है, सत्रह दशमलव दो तीन पांच मिलीमीटर एच जी, ठीक है। तो कह रहा है विलेय का अणुभार बताओ, स्मॉल एम कह रहा है क्वेश्चन मार्क, लेकिन फॉर्मूले में कैपिटल एम चाहिए। अब कैपिटल एम कौन है, ये जल, तो लिखेंगे एच टू ओ के लिए एक स्मॉल एम तो क्वेश्चन मार्क आ गया, एच टू ओ का कैपिटल एम निकाल लेते हैं तो टू एच प्लस ओ, ठीक है। तो हाइड्रोजन का वन हो गया, ऑक्सीजन का सिक्सटीन हो गया, तो ये हो गया हमारा कितना, एटीन। आओ भाई, अब हमें फॉर्मूला भी पता है। क्या फॉर्मूला है हमारे पास, हमारे पास फॉर्मूला है P naught, P naught minus P S upon P naught equal to small W capital M capital W small M, ठीक है। आइए पी नॉट कितना दे रखा है जी हमें, सत्रह दशमलव पांच तीन पांच माइनस सत्रह दशमलव दो तीन पाँच अपॉन सत्रह दशमलव पाँच तीन पाँच, ठीक है। आगे आइए, फिर स्मॉल डब्लू कितना है अपना दस, small W capital M capital W और स्मॉल एम। तो बेटा कैलकुलेशन करके आपको क्या निकाल देना है, आपको इस एम की वैल्यू निकाल के लानी, ठीक है। अब आप कहोगे जी भैया, आप कहोगे कि ये आप सॉल्व क्यों नहीं कर रहे। देखिए मैंने आपको यहाँ आंसर लिख के दे दिया है, आप निकालना, ठीक है, प्रैक्टिस अच्छी हो जाएगी हम लोगों की। चलिए आगे की तरफ चलते हैं फटाफट। देखो 100 ग्राम पारे में 1.7 ग्राम पदार्थ घोल दिया कोई। मैं फटाफट फटाफट आपको बताता चल रहा हूँ, ठीक है, जल्दी जल्दी सॉल्व करेंगे। स्मॉल डब्लू आ गया एक दशमलव सात एक ग्राम, ठीक है, इतना समझ में आ रहा है। कैपिटल डब्लू हमारे पास हो गया 100 ग्राम, बहुत बढ़िया, ठीक है, आ रहा होगा समझ में। वो कह रहा है कि जो वाष्प दाब है इतने से घटकर इतना रह गया, तो पहले वाष्प दाब कितना था भाई, पहले वाष्प दाब था पी नॉट, पी नॉट कितना हो गया सात सौ अट्ठावन एम एम, ठीक है। और हमें पी एस कितना दे रखा है, पी एस दे रखा है सात सौ सैंतालीस दशमलव एक एम एम, ठीक है। यदि पारे का परमाणु द्रव्यमान 200 हो तो विलेय पदार्थ का निकालना है। भैया विलेय पदार्थ का स्मॉल एम आपको निकालना है, ठीक है, और कैपिटल एम आपका हो जाएगा भाई 200, ठीक है। तो बस क्या करना है, स्मॉल एम आपको निकालना है, तो P naught minus P S, ठीक है, वही फॉर्मूला, स्मॉल एम आप निकाल देना ये फॉर्मूला, और करके मेरे को कमेंट करके बताना, ठीक है बेटा। सिंपल सा क्वेश्चन है, वही फॉर्मूले में फिट करना है, सब चीजों को रखना है और ये सॉल्व हो जाएंगी। चलिए आगे चलते हैं। सिक्स, देखिए सौ ग्राम एक हजार ग्राम जल है, कैपिटल डब्लू हमको दे रखा है एक हजार ग्राम, ये भी आपको ही सॉल्व करना है, ठीक है। कैपिटल डब्लू ये आ गया एक हजार ग्राम, ठीक है। अब कितने में स्मॉल डब्लू दे रखा है एक सौ आठ दशमलव दो चार ग्राम, ठीक है, ये भी हमारी समझ में आ गया। अब हमसे क्या बोला जा रहा है, इतने केल्विन पर, यहां समझ में आती हैं चीजें, से बने विलयन का वाष्प दाब, विलयन का वाष्प दाब, ये प्लीज समझने की कोशिश करना। कह रहा है विलयन का वाष्प दाब, विलयन का वाष्प दाब तो पीएस है सत्रह दशमलव तीन पांच चार एम एम एच जी आ गया, ठीक है। कितने केल्विन, तो जल का वाष्प दाब, जल का वाष्प दाब P S, P naught, जल का वाष्प विलायक है ना, सत्रह दशमलव पांच चार मिलीमीटर एच जी, ठीक है। क्या बोल रहा है, आदर्श मानते हुए विलेय का आणविक द्रव्यमान ज्ञात करना है। हमने स्मॉल एम निकालना है भाई, ठीक है। कैपिटल एम किसका लेंगे हम, कैपिटल एम लेंगे जल का, इसका कैपिटल एम लेंगे, तो हम लिख देंगे एच टू ओ का कैपिटल एम बराबर हो जाता है अठारह, ठीक है। बस आपको फॉर्मूले में रखना है और आराम से इसको सॉल्व कर देना है, ठीक है। क्लियर हो जाएगा मेरे बच्चों, देख लीजिए जरा आपने क्या निकालना है। आपको मैंने ये दे रखा है कैपिटल डब्ल्यू, आपको मैंने क्या दे रखा है स्मॉल डब्ल्यू, आपको पी एस प्रोवाइड किया गया है, आपको पी नॉट प्रोवाइड किया गया है, आपको वाटर का एम प्रोवाइड किया गया है, आपको स्मॉल एम निकालना है। ये आपको फॉर्मूले में लग के निकाल देना है, बस सिंपल सिंपल, ठीक है। क्लियर हो जाता है। चलो बेटा आगे चलते हैं, शाबाश। देखिए इसमें क्या करना है, इस क्वेश्चन में जल का वाष्प दाब, जल का वाष्प दाब, जल का वाष्प दाब हो जाएगा पी नॉट, ठीक है, सत्रह दशमलव पांच तीन पांच मिलीमीटर एच जी, ठीक है। अब 25 ग्राम ग्लूकोज को साढ़े चार सौ ग्राम में, स्मॉल डब्ल्यू 25 ग्राम, ठीक है, कैपिटल डब्ल्यू साढ़े चार सौ ग्राम, कैपिटल डब्ल्यू साढ़े चार सौ ग्राम, साढ़े चार सौ ग्राम जल में घोलने पर इतने पर विलयन का वाष्पदाब परिकलित करना है, हमें निकालना है विलयन का, पीएस का वाष्पदाब परिकलित करना है। लेकिन याद रखो अगर आपको पीएस का वाष्पदाब परिकलित करना है तो आपके पास स्मॉल एम होना चाहिए ग्लूकोज के लिए। ग्लूकोज क्या होता है, C six H twelve O six. Glucose का स्मॉल एम निकालेंगे, मैं डायरेक्ट निकाल रहा हूं, एक सौ अस्सी होता है बेटा, कार्बन का बारह होता है, बारह into twelve into six seventy two, H का वन होता है, तो कैलकुलेट करके लेके आएंगे तो एक सौ अस्सी होगा। जल, और जल का हमें सबको पता है कैपिटल एम कितना होता है जल के लिए, अठारह होता है, ठीक है। चलिए फॉर्मूला क्या होता है भाई, आओ फॉर्मूले पे होमवर्क करते हैं, फॉर्मूले पे होमवर्क करते हैं। पी नॉट, ये तो मुझे लग रहा है कुछ गड़बड़ कर देगा, तो गड़बड़ करेगा, कलर कोई और ले लेते हैं, ये ले लेते हैं, चलो ये ले लेते हैं। P naught minus P S upon P naught equal to small W capital M capital W small M. P naught.
पाँच तीन पाँच minus P S question mark है अपॉन पाँच तीन पाँच। Small W small W check करो, पच्चीस। कैपिटल एम वाटर का अठारह हो जाता है। कैपिटल डब्ल्यू चार सौ पचास। स्मॉल एम एक सौ अस्सी। ठीक है, अब देखिए जरा कैसे खुशखबरी मिलती है अपने को। अब देखिए जरा 18 से तो इसको कैंसिल आउट कर दोगे 10 टाइम्स सीधा सीधा। ठीक है, <clears throat> अब और क्या करना है, ऐसा करते हैं हम कुछ थोड़ा अच्छा स्पेशल सा कर लेते हैं। आ, ये लेते हैं, इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं, जरा चेक करना, one minus P S upon seventeen point five three five, इसको हम ऐसा भी लिख सकते हैं बेटा, है ना, इसको इसमें डिवाइड करेंगे वन, ऐसा भी लिख सकते हैं, twenty five, twenty five upon four fifty into ten. ठीक है, क्लियर होता है तो फाइव से कैंसिल आउट करते हैं, फाइव फाइव या ट्वेंटी फाइव, ये आ गया, फाइव से फिर निकाल दो इसको, ठीक है, एटीन टाइम्स आ जाएगा, ठीक है, एटीन टाइम्स आ जाएगा। ओके, फिर देख लेते हैं, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव नाइन्टी, ओके, फाइव से निकालेंगे तो एटीन। अब क्या करना है, ये कितना हो जाएगा, one minus P S upon seventeen point five three five equal to one upon one eight zero. Calculate करके पी एस की वैल्यू निकाल देना बस, एम एम एच जी आ जाएगी, सिंपल सिंपल। ठीक है, और कैलकुलेशन के बेटा अपने अपने फंडे होते हैं, जो जैसे कैलकुलेट करना चाहे वो वैसे कैलकुलेट कर लो। ओके, चलिए।